नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। ग्रामीण क्षेत्रों में पशुपालन आय का सबसे बड़ा माध्यम है और वहीं इसको लेकर पशुपालन को लेकर एक नई योजना आई है। दरअसल इस योजना के तहत अगर आप दो गाय खरीदते हैं तो आपको अस्सी हज़ार रुपये का सहायता मिलेगा। अब आखिर ये आपको सहायता कब मिलेगा, कितने दिनों तक मिलेगा, सब कुछ आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। उत्तर प्रदेश सरकार ने गौ पालक द्वारा दूसरे प्रदेशों से साहिवाल, थारपारकर, गिर एवं संकर प्रजाति की गाय खरीदने पर उन्हें ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांजिट इंश्योरेंस एवं पशु इंश्योरेंस समेत अन्य मदों पर खर्च होने वाली धनराशि पर सब्सिडी देने का फैसला किया है। यह सब्सिडी गौ पालकों को अधिकतम दो स्वदेशी नस्ल की गायों की खरीद पर मिलेगी। ग्रामीण क्षेत्रों के लिए पशुपालन आय का सबसे बड़ा स्रोत उभर कर सामने आया है। बड़ी संख्या में ग्रामीण गाय भैंस अपनी कमाई में इजाफा कर रहे हैं। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश सरकार ने नंद बाबा मिल्क प्रोडक्शन मिशन के तहत मुख्यमंत्री स्वदेशी गौ संवर्धन योजना की शुरुआत की है। सरकार ने इसको लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक सरकार के द्वारा गौ पालक द्वारा दूसरे प्रदेशों से साहिवाल, थारपारकर, गिर एवं संकर प्रजाति की गाय खरीदने पर उन्हें ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांजिट इंश्योरेंस एवं पशु इंश्योरेंस समेत अन्य मदों पर खर्च होने वाली धनराशि पर सब्सिडी देने का फैसला किया है। यह सब्सिडी गौ पालकों को अधिकतम दो स्वदेशी नस्ल की गायों की खरीद पर मिलेगी। इस आधार पर गौ पालकों को कुल धनराशि का 40% यानी अस्सी हजार रुपये तक दिया जाएगा। पहले चरण में यह योजना प्रदेश के 18 मंडल मुख्यालय के जनपदों में लागू की जाएगी। इसके बाद इसे प्रदेश के सभी जनपदों में लागू किया जाएगा। अपर मुख्य सचिव पशुपालन डॉक्टर रजनीश दुबे ने बताया कि नंद बाबा मिशन के तहत मुख्यमंत्री स्वदेशी गौ संवर्धन योजना का उद्देश्य प्रदेश से स्वदेशी उन्नत नस्ल की गायों की संख्या और नस्ल को बढ़ाना है, ताकि राज्य में मिल्क प्रोडक्शन में इजाफा होगा। साथ ही प्रदेश के ग्रामीण अंचलों के युवाओं और महिलाओं को पशुपालन के जरिए रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। इसके अलावा प्रति व्यक्ति मिल्क प्रोडक्शन में वृद्धि कर राष्ट्रीय औसत दूध उपलब्धता के स्तर पर ले जाना उद्देश्य है। वहीं मिल्क प्रोडक्शन एवं मिशन निदेशक शशि भूषण लाल सुशील ने बताया कि योजना का लाभ उठाने के लिए गौ पालक को दूसरे प्रदेश से स्वदेशी उन्नत नस्ल की गाय खरीदना अनिवार्य है। इसके लिए मुख्य विकास अधिकारी की ओर से लाभार्थी को दूसरे प्रदेश से स्वदेशी नस्ल की गाय खरीदने के लिए एक अनुमति पत्र जारी किया जाएगा। इससे उसे गायों के परिवहन में किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। गौपालक द्वारा इन गायों का तीन वर्षों का पशु बीमा एक मुफ्त कराया जाना आवश्यक है। साथ ही उन्हें दूसरे प्रदेश से अपने प्रदेश में लाने के लिए ट्रांजिट बीमा भी कराना अनिवार्य है। योजना के तहत लाभार्थी को सब्सिडी गाय की खरीद, उसके परिवहन, पशु ट्रांजिट बीमा, तीन वर्षों का पशु बीमा, चारा काटने की मशीन को खरीद एवं गायों के रखरखाव के लिए शेड के निर्माण पर दिया जाएगा। विभाग की ओर से इन सभी मदों में गौ पालक का खर्च दो स्वदेशी नस्ल की गायों के लिए दो लाख रुपए माना गया है। गौ पालकों को इसका 40 प्रतिशत यानी अधिकतम अस्सी हजार रुपए सब्सिडी के रूप में दिए जाएंगे। इस योजना का लाभ उठाने के लिए लाभार्थी के पास गौ पालन के लिए पर्याप्त जगह होनी चाहिए। साथ ही उनके पास पहले से दो से अधिक स्वदेशी उन्नत नस्ल की गाय न हो। इस योजना के तहत 50 प्रतिशत महिला मिल्क प्रोडक्शन एवं पशुपालकों को तरजीह दी जाएगी, जबकि 50 प्रतिशत में अन्य वर्ग के लाभार्थी शामिल रहेंगे। जैसा कि इस योजना का लाभ वही लोग उठा सकते हैं जिनके पास पहले से दो गाय नहीं हो। बाकी इस योजना का लाभ उठाने के लिए गायों को रखने के लिए आपके पास अच्छी खासी जगह होनी चाहिए। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।